SSC CHSL की फॉर्म आ चुकी है और अगर आप OBC NCL category से बिलोंग करते हो तो आपको 27 परसेंट का रिजर्वेशन मिलेगा, लेकिन उससे पहले आपको सर्टिफिकेट जो है वो फर्स्ट अप्रैल 2024 से बनवाना पड़ेगा। अगर आपके पास पुराना सर्टिफिकेट है तो वो सर्टिफिकेट आपका valid नहीं होगा, क्योंकि यहाँ जो अगर आप नोटिफिकेशन देखोगे तो इसमें आपको सर्टिफिकेट जो है वो आपका पुराना वाला नहीं चलेगा और जो नया सर्टिफिकेट है उसी के बेसिस पे आपको रिजर्वेशन की बेनिफिट मिलेगी। ऐसा हमेशा ही होते आ रहा है कि जो एसएससी है वो क्रूशियल डेट से पहले ही सर्टिफिकेट आपका बना बनवाने को बोलती है। यहाँ पे आप देखोगे 6.4 नंबर पॉइंट में तो क्लियरली मेंशन्ड है कि जो क्रूशियल डेट है उसी से पहले आपका सर्टिफिकेट बन के रेडी हो जाना चाहिए। और साथ ही आप जो है वो अगर OBC category से बिलोंग करते हो और अगर आपकी फैमिली इनकम एट लाख से ज़्यादा है तो आपको रिजर्वेशन नहीं मिलेगी। तो आपकी फैमिली इनकम अगर एट लाख से कम है तभी आपको रिजर्वेशन मिलेगी, वरना आपको रिजर्वेशन नहीं मिलेगी। तो ध्यान रखें इस बात का। और आपकी जो सर्टिफिकेट है वो एक अप्रैल 2024 से बाद बनी होनी चाहिए और जो last date of form filling है यानी कि सात मई 2024 से पहले। एक और बात करें कि अगर आप जो है वो स्टूडेंट हो और अगर आपको लाइफ में प्रॉब्लम्स रहती है या फिर आपको पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो आप आचार्य प्रशांत की वीडियोस देख सकते हो। आप यूट्यूब पे सर्च करना आचार्य प्रशांत ऑन स्टूडेंट्स, तो आपको जो है वो बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियोस मिल जाएंगे और जो कि आपको लाइफ चेंजिंग वीडियोस भी हो सकते हैं। तो आप जो है वो एक बार इनकी वीडियोस ज़रूर देखना ताकि आपको जो है वो पढ़ाई में भी हेल्प होगी और अपने कैरियर को डिसाइड करने में भी। Okay, now coming back to our point कि हमारा जो ये जो सर्टिफिकेट है, इस सर्टिफिकेट का फॉर्मेट मैं आपको दिखा दूँ तो एक पेज का फॉर्मेट होता है और इसमें जो है वो आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट लेवल या फिर तहसीलदार लेवल से नीचे तक सर्टिफिकेट का जो है वो आपको नहीं बनाना चाहिए। अगर आपको नहीं पता है कि सर्टिफिकेट कैसे बनता है एसएससी सी एसएससी के लिए या फिर OBC NCL का सर्टिफिकेट किसी भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस के लिए, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। फुल वीडियो आप जो है वो देख लेना, आपकी सारी क्वेरी दूर हो जाएगी। तो देखो यहाँ पे हो सकता है दो केसेस हो सकती हैं, अगर आपका सर्टिफिकेट फर्स्ट अप्रैल 2023 के बाद इशू हुआ हो और दूसरा कि आपका सर्टिफिकेट फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद इशू हुआ हो। तो जो सेकंड वाला केस है इसमें आपको बाद में डॉक्यूमेंट verification में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन ये जो फर्स्ट वाला केस है इसमें आपको प्रॉब्लम आ सकती है, इसलिए क्योंकि ये जो फर्स्ट वाले केस में अगर आपका सर्टिफिकेट बनेगा तो वो थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 तक ही valid रहता है। लेकिन अगर आपका सर्टिफिकेट एक अप्रैल तो 2024 में बनता है या फिर उसके बाद बनता है तो फिर आपका सर्टिफिकेट जो है वो नेक्स्ट ईयर थर्टी फर्स्ट मार्च तक valid रहता है। तो इसीलिए आपको जो है वो SSC CHSL 2024 के लिए आपको सर्टिफिकेट सेवन मई 2024 से पहले बनवानी है और फर्स्ट मार्च फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद बनवानी है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है ताकि आपको बाद में लेटर स्टेजेस में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और अगर आपको कोई भी क्वेरी होती है तो आप कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करना और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा।